जे कृष्णमूर्ति, जड्डा कृष्णमूर्ति एक दिन ऐसे ही प्रवचन कर रहे थे, तो वो अपना एक एक्सपीरियंस बताते हैं कि एक दिन रात्रि के समय वो गाड़ी में एक शहर से दूसरी शहर सफर कर रहे थे। आगे वो बैठे हुए थे, ड्राइवर गाड़ी चला रहा था, पीछे दो चार और उनके साथ जो सफर करने वाले साथी थे वो बैठे हुए थे। अब गाड़ी में पीछे के लोग डिस्कशन कर रहे थे, कुछ बात पे चर्चा हो रही थी। चर्चा थोड़ी हीटेड हो गई कि मतलब दो लोग दो लोग बड़े ही दृढ़ रूप पे अपना वो एग्जाम्पल वो कर रहे थे, उनकी आर्ग्यूमेंट और विस्तार में हो गई। अब आर्ग्यूमेंट थोड़ी हीटेड हो जाती है तो हमारा मन एकदम उस आर्ग्यूमेंट में विलीन हो जाता है ना, आदमी इधर उधर की चीज नहीं सुनता, इधर उधर नहीं देखता, बस वो लगा हुआ है कि भाई जो मैंने पॉइंट बनाया है ये पॉइंट दूसरा आदमी एक्सेप्ट कर ले। अब ड्राइवर भी गाड़ी चला रहा था, उसकी नजर भी इधर उधर गई। जे कृष्णमूर्ति कह रहे थे कि हम देख रहे थे आगे क्या हुआ कि अचानक एक कुत्ता आता है और अचानक रोड क्रॉस करता है। ड्राइवर की नजर कुत्ते की तरफ गई नहीं, वो कहीं और देख रहा था, तो थोड़ा गाड़ी का एक हिस्सा कुत्ते पे लग जाता है, आवाज आती है। ड्राइवर कहता है क्या हो गया, क्या हो गया। अब उसे ये एहसास नहीं कि क्या हुआ, बल्कि उसका काम तो है कि रोड पे नजर रखना, लेकिन उसकी नजर कहीं और थी, उसे एहसास नहीं हुआ। पीछे से एक आदमी कहता है अरे कोई नहीं, गड्ढा आया होगा। अब उसने कोई चीज, एक इंसिडेंट को एक्सपीरियंस किया, एक आवाज आई, कोई दरवाजा मतलब गाड़ी के ऊपर तो खट की आवाज आई, गाड़ी को कुछ मूवमेंट हुई गाड़ी में, लेकिन क्या हमने उससे जस्टिफाई कर दिया? क्योंकि हमने रियलिटी तो देखी नहीं, रियलिटी से हम डिस्कनेक्टेड है, तो हमने अपना जस्टिफिकेशन कर दिया, अरे गड्ढा आ गया होगा। दूसरे आदमी ने आ गया, अरे कोई लकड़ी होगी सड़क पे, उसके ऊपर से गाड़ी चली गई होगी। तो एक ही रियलिटी को चार लोग ने एक्सपीरियंस किया, एक ही व्यक्ति है जिसने सत्य को देखा, क्योंकि वो रोड पे देख रहा था, उसकी नजर रोड पे थी। जिसकी नजर रोड पे नहीं थी, जिसका मन केवल अपने वचनों में विलीन था, अपने आर्ग्यूमेंट में विलीन था, उन्होंने रियलिटी की एक नई परिभाषा बना दी, एक ऑल्टरनेट रियलिटी बना दी। और यही कारण है कि हम लोग आज सत्य को समझ नहीं पा रहे हैं, क्योंकि हम संसार में आए हैं, हमारा जीवन का सफर है, जीवन का सफर हमें धर्म के आधार पर, संस्कारों के आधार पर कंप्लीट करना है। उसके लिए समर्पण भी होगा, उसके लिए त्याग भी होगा, उसके लिए तपस्या भी होगी। लेकिन आज सब लोग क्या है कि हम दुनिया की देखा देखी को चाहते हुए हम चाहते हैं कि भाई जो अच्छी चीज है ये हमें मिल जाए, और जो ये संघर्ष है इस चीज को पाने के लिए किसी और को करना पड़े। यही तो हम जीवन का सत्य है। हम सब लोग शॉर्टकट चाहते हैं, और इस शॉर्टकट, जीवन के शॉर्टकट के सफर को पूरा करने के लिए हमने एक ऑल्टरनेट रियलिटी बना दी। जो वर्तमान है, जो सत्य है हमारा, उसके ऊपर कोई चिंता नहीं करना। हमने उसके ऊपर एक सुपरफिशियल इमेज बना दी अपनी, अरे मैं तो बहुत बड़ा डॉक्टर हूं, अरे मैं बहुत बड़ा इंजीनियर हूं। हमने अपने अहंकार को स्थापित कर दिया, अपने अभिमान को स्थापित कर दिया, और सत्य से जो हमारी पूर्ण सत्यता है, इससे हम कहीं परे हो गए। तो यही चीज है कि जे कृष्णमूर्ति समझाते हैं कि वर्तमान जो है यही आपका पूर्ण है, जो आज आप अभी हो, इसके पीछे और इसके आगे आपकी मिथ्या है और आपका इमेजिनेशन है, मतलब उसके ऊपर ही आप जी रहे हो। अगर मैं ये कहूं कि जी कल मैं अमेरिका जाना चाहता हूं और आज मैं सपने देखूं अरे अमेरिका जाकर के मैं ये खाऊंगा, मैं वो करूंगा, मैं ये करूंगा, तो बाबा अमेरिका तो जब तक आप पहुंचोगे नहीं अमेरिका आएगा नहीं। जब तक आप टिकट भी नहीं कटाओगे तब तक अमेरिका आएगा नहीं, जब तक आप फ्लाइट में नहीं बैठोगे तब तक अमेरिका। लेकिन वर्तमान को हम क्या है, एक मिथ्या के ऊपर हम गवाए जा रहे हैं, गवाए जा रहे हैं। और वर्तमान जो, जो समय है कर्म करने का, अपने आप को बदलने का, हम वो प्रैक्टिकल चेंज अपने जीवन में नहीं ला रहे, लेकिन अपने मन की माया में हम उसको मतलब ना उसी, उसी एक फैंटेसी बनाए जा रहे हैं। और जब फैंटेसी पूरी नहीं होती तो दुख होता ही है, और अगर फैंटेसी किसी किसी की पूरी भी हो जाए तभी भी जीवन में दुख होगा। अरिस्टोटल ने दुनिया के जो खींचातानी को देख करके उसने एक बहुत बड़ी सुंदर बात कही। उसने कहा अगर आपके जीवन में कोई समस्या है तो दो पक्ष है उसको देखने के लिए, दो तरीके हैं उसको देखने के लिए। एक तो समस्या का समाधान है, तो आप जिंदगी में चिंता ना करें क्योंकि समय के साथ वो समाधान प्रकट होगा और आपकी समस्या लुप्त हो जाएगी। तो बिल्कुल सही है, हम देखते हैं भाई कभी-कभी हम विस्मित हो जाते हैं, कभी मन घबराने लगता है कि अरे क्या होगा, क्या होगा, कैसे काम होगा, और धीरे-धीरे समय के साथ वो अपने आप जो चीज़ें ठीक होने लगती है, हमें हिम्मत भी मिल जाती है, परिस्थिति भी बदल जाती है और हमारा काम भी संपन्न होता है। वो डर हमारी केवल एक कल्पना होती है कुछ समय के लिए। फिर दूसरी बात अरिस्टोटल कहते हैं कि भाई दूसरा पक्ष ये है किसी समस्या को देखने का कि उस समस्या का हल ही नहीं है, आप जितनी कोशिश कर लो उस समस्या का कोई हल नहीं है। तभी भी अपने आप को चिंतित ना कीजिए, क्योंकि जितनी भी आप चिंता करेंगे उसका कोई, उसका कोई कारण नहीं है, क्योंकि समस्या का हल ही नहीं होगा। तो every problem has a solution या a problem does not have a solution. लेकिन मेन चीज क्या है कि आप उस चीज से अटैच ना हो जाइए। अब यही हम करते हैं, जो गांठें हमने बांध रखी है ये हमारे अटैचमेंट्स ही तो हैं। हम किसी से मिलते हैं, अगर वो व्यक्ति हमारा प्रियजन है, अगर उसने हमारी कभी मदद की या हमारे दुख में खड़ा रहा, तो मन के अंदर अपने आप अच्छे भाव उस व्यक्ति के प्रति आएंगे, ये स्वाभाविक है। ऐसे ही हम किसी व्यक्ति से मिले जिसने हमें दुख दे रखा है या उसने कभी हमें सता रखा है, या आप अब कभी ऐसे सीनियर से मिले अपने स्कूल के या कॉलेज के जिसने आपकी बहुत रैगिंग की, आज 20 साल बीत गए, लेकिन जैसे आप उस चेहरे को देखोगे आप उसी पल में चले जाओगे कि इसने मुझे मुर्गा बनाया था या इसने कान पकड़ करके मुझे क्लास में खड़ा कराया था, और आप उसी प्रभाव में चले जाओगे कि भाई देखो इसने मुझे वो कष्ट कैसे दिया। तो वो तो कष्ट कब हो-, खत्म हो गया, लेकिन हमने वो गांठ बना करके अपने अंदर रखी है। यही गांठें हैं जो हमारे जीवन को हमें वास्तविक जो हमारे सत्य है उससे दूर ले जाती है। और जीवन का जो सार है कि सुख में हम जीवन जिए, जैसे महाराज जी बार बार कहते हैं सद्भावना, एक अच्छे भाव में अपने जीवन को जिए, तो ये भाव संपन्न नहीं हो सकता कि वो गांठें आ करके बार बार हमारी भावनाओं को धूमिल करती रहती है, हमारे मन के अंदर अंधकार को पैदा करती रहती है, और इसी अंधकार में हम भटकते रहते हैं।
तो ये बहुत जरूरी है अपने आप को रिफाइन करना। लेकिन अपने आप को रिफाइन करने के लिए ना ह्यूमन का एक बेसिक जो हमारा फॉल्ट है कि हम बहुत जल्दी आजकल संसार में जज ज्यूरी एक्सिक्यूशनर बने हुए हैं। आप मीडिया को छोड़ लो, कोई भी एक चीज होती है, ये चीज सही है नहीं गलत है, वो मीडिया वाले पहले ही उसकी सारी खींचातानी कर लेंगे। मतलब ना अब क्या सही है क्या गलत है, अभी आप देख लीजिए प्राण प्रतिष्ठा होनी थी, इतना एक, इतना एक सुंदर कार्य संपन्न होना था जिसके ऊपर मतलब देश की करोड़ों लोगों की, मतलब देश की नहीं मैं मानूंगा पूरे विश्व भर की जितने राम भक्त हैं, जरूरी नहीं कि आप भारतीय हैं तभी आप राम भक्त हैं, प्रभु श्री राम के भक्त अमेरिका में भी है, कनाडा में भी है, ऑस्ट्रेलियंस भी है, फिजियंस भी है, मॉरिशियंस भी है। मतलब जहां जहां प्रभु श्री राम की कीर्ति फैली, लोगों ने उनके, उनके आचरण को समझा, उनके उदाहरण को समझा, तो उन्होंने अपने दिल में प्रभु श्री राम को जगह दी, प्रभु श्री राम की सोच को जगह दी, उनके, उनके चरित्र को जगह दी। और बाबा हम तो प्रभु श्री राम का तो एक, एक संसारिक नाम हम इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन उस नाम के पीछे जो एहसास है, बार-बार महान पुरुषों ने उस एहसास को समझाने की बात की कि राम की तरह बनो, राम की तरह उस गुण को अपने अंदर पाओ। तो रा-, राम तो आत्मा का प्रतीक है, तो स्वाभाविक है कि इतने लोगों की आस्था का प्रतीक है, लेकिन कुछ लोग हैं जो कहेंगे अरे ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, मंदिर पूरा बना नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। मतलब जबरदस्ती हमने राम, मतलब प्रभु श्री राम जी को भी विवाद में दोबारा फंसा दिया। तो ये विवाद प्रभु श्री राम जी का नहीं है, प्रभु श्री राम ने तो अपने जीवन का उदाहरण लेकर के वो तो चले गए, हमारे ऊपर है उस उदाहरण को अपने जीवन में उसे लाना या नहीं लाना। पर हम नहीं ला सकते क्योंकि जजमेंट हो जाता है ना, तुरंत जजमेंट। अरे किसी को न्योता नहीं गया तो वो मुंह सुजा के बैठा है, किसी को न्योता मिल गया तो वो मुंह सुजा के बैठा है, किसी को वीआईपी जगह में नहीं बैठने को मिला वो मुंह सुजा के बैठा हुआ है। मतलब जो कार्य होना है उससे हम कितना परे हो गए तुरंत। मतलब हम भूल गए कि किसके लिए संघर्ष हुआ, किसके लिए इतना, इतने लोगों ने अपनी कुर्बानियां दी। अगर इसके इतिहास में आप जाओगे तो कितने लोग तो इसका इतिहास जानते ही नहीं है। मतलब लोग आज कह रहे हैं कि भाई 500 साल पहले का इतिहास पूरा हो रहा है, तो आज कौन सा व्यक्ति जीवित है जिसने उस, उस संघर्ष को पाँच साल, साल, 500 साल पहले लड़ा? आप बताओ ना, सोचने की बात है। आज कह रहे हैं कि 500 साल का संघर्ष किसी ने पूरा किया, तो वो व्यक्ति 500 साल की उम्र का थोड़ी है कि उसने पूरे संघर्ष को देखा। मतलब कितने अनजान लोग हैं जो इस संघर्ष में इस स्वप्न को पूरा पूरा करते हुए चले गए। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि भाई हमारा नाम होना चाहिए, हमारा ट्रस्ट होना चाहिए, हमारा ये होना चाहिए। उनकी भावना परिस्थिति कि प्रभु श्री राम की मंदिर की स्थापना होना चाहिए। और आज जितने भी लोग आप इर्द गिर्द देख रहे हैं प्रभु श्री राम मंदिर के आगे, कोई पदाधिकारी है, कोई टेम्पल कमेटी का इंचार्ज है, मतलब सब पद के अधीन है। अगर वो पद ना रहेगा तो वो लोग भी नहीं रहेंगे। तो कहने का अभिप्राय कि कितनी जल्दी किसी पवित्र कार्य को अगर मन साफ ना हो तो उसको कितनी जल्दी वो उस पवित्र कार्य को धूमिल कर सकता है। लेकिन प्रभु श्री राम की कीर्ति है, वो तो आस्था के प्रतीक है। जो होना था वो होगा ही, अ, उसको कोई बदल नहीं सकता। लेकिन जजमेंट के ऊपर एक मुझे बात याद आती है।
जलाउद्दीन रूमी हुए, उनके गुरु हुए तबरीज, शम्स द तबरीज। उनके बारे में ज़्यादा इतिहास में आता नहीं है क्योंकि बहुत कम समय वो जलाउद्दीन रूमी के साथ रहे और उनको स्पिरिचुअलिटी के अंदर जो ट्रेनिंग है कि एक ट्रू मास्टर कैसे बनना है उनको वो दी। कि जलाउद्दीन रूमी कुरान पढ़ते थे, आयातें पढ़ते थे, तो किताबी ज्ञान तो उनको बिल्कुल था। वो को, कोई भी, जैसे आज आप किसी ऐसे पंडित जी को मिल जाए जिनको सारा पूरी रामायण कंठस्थ है, आप रामायण की कोई भी चौपाई बोल दो वो चौपाई बोल देंगे, घर में जाकर के सबको डांटेंगे <laughs> मतलब ना घर में जाकर के एकदम क्रूर उनका स्वभाव रहेगा। तो भाई राम की चौपाई तो अपने जीवन भर पढ़ ली, लेकिन उसके आचरण को, उसके संदेश को, उसकी सौम्यता को आप अपने जीवन में नहीं धारण कर सके। तो ठीक है, आपको एक थियोरेटिकल ज्ञान हो गया, लेकिन प्रैक्टिकल जो ज्ञान है उसमें आप जीरो के जीरो ही रहे। तो जलाउद्दीन रूमी में भी थियोरेटिकल ज्ञान बहुत था, लेकिन प्रैक्टिकलिटी, स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिटी का अनुभव करना, जो आयतों में लिखा गया है उसका संस्करण करना, ये उनके जीवन में ये अनुभूति अभी हुई नहीं थी। तो शम्स तबरीज आते हैं, उनको बहुत अलग अलग तरीकों से, अलग अलग प्रसंगों से, अलग अलग माध्यम से, जो उनके उनकी टीचिंग टेक्निक से उनको आध्यात्मिक ज्ञान जलाउद्दीन रूमी के अंदर वो वो प्रकट करते हैं। तो एक मौलवी होते हैं जिनको बड़े बड़ी नफरत होती है शम्स तबरीज से, क्योंकि जलाउद्दीन रूमी पहले उनके पास आते थे, उनसे प्रश्न पूछते थे, उनकी एक अहमियत थी कि जलाउद्दीन रूमी जो इतने प्रसिद्ध व्यक्ति है वो उनके शिष्य है। अब जब से शम्स तबरीज आ गए तब तक मौलवी जी के जाना आना जाना रुक गया, तो उनको इस बात की ईर्ष्या हो गई। तो मौलवी जी शम्स तबरीज को चैलेंज करते हैं एक तर्क वितर्क के लिए, जैसे हम शास्त्रार्थ करते हैं। तो शास्त्रार्थ में मौलवी जी अपनी बातें करे जा रहे हैं कि ये कुरान में लिखा है, ये है, हमें ऐसे ही करना चाहिए, हमें ऐसे ही करना चाहिए। तो शम्स तबरीज एक उदाहरण देते हैं कि तीन दोस्त होते हैं, ये लोग एक मंदिर या दरगाह में जा करके भगवान से प्रार्थना करने के लिए पहुंचते हैं। अब तीनों प्रार्थना कर रहे हैं, कोई नमाज अदा कर रहा है, जैसे भी जो भी उनका मजहब है उसके हिसाब से वो प्रार्थना कर रहे हैं। अब प्रार्थना कर रहे हैं तो एक आदमी को, एक दोस्त को याद आता है कोई काम, और वो अपनी प्रार्थना तोड़ देता है और वो जोर से चिल्लाता है, अरे वो तो काम मुझे याद था, मैं क्या कर रहा हूँ। मतलब ना उसके मन से रहा नहीं और उसने प्रार्थना के बीच में ही, अपने प्रेयर के बीच में ही उसने जोर से ये कह दिया। अब जो उसके बगल में दोस्त था वो उससे आर्ग्यूमेंट करने लगता है, कहता है कि तुम्हें काम भी याद आ गया तो पांच मिनट रुक तो सकते थे, हमारी प्रार्थना खत्म हो जाती उसके बाद तुम काम करो। अब तुमने ये जोर से ही कह दिया अरे ये काम था, ये काम था, हमारी सारी प्रार्थनाओं को तुमने डिस्टर्ब कर दिया, हम भी तो प्रार्थना कर रहे हैं। अब उनका आर्ग्यूमेंट शुरू हो जाता है। तीसरा दोस्त है वो मनी मन मुस्कुरा रहा है, वो तो चुप है, लेकिन वो कह रहा है कि देखो मैं तो प्रार्थना कर रहा हूं, लेकिन ये दोनों लड़ रहे हैं। <laughs> अब आप ये बताओ कि प्रार्थना कर कौन रहा है?
अब पहला वाला तो आप कहोगे कि जी वो प्रार्थना नहीं कर रहा, तो हर एक व्यक्ति अपनी अपनी समझ से एक तर्क लगा लेगा कि जी पहले वाला ने तो प्रार्थना करते करते अपने काम को याद कर लिया तो वो तो भगवान से दूर हो गया, क्योंकि मन में उसके काम था, शरीर तो मंदिर में था या दरगाह में था, लेकिन मन के अंदर तो उसका काम है, तो वो अपने भगवान से दूर हो गया, वो तो प्रार्थना कर रहा नहीं था। कोई कहेगा नहीं दूसरा व्यक्ति भी प्रार्थना नहीं कर रहा था, क्योंकि जब उसने आर्ग्यूमेंट शुरू कर दी तो वो भी भगवान से दूर हो गया, मतलब उस एहसास से दूर हो गया। कोई कहेगा जी भी तीसरे ने भी तो वही किया, जो वो मनी मन सोच रहा है कि मेरे दो दोस्त लड़ रहे हैं और मैं प्रार्थना कर रहा हूं, तो वो भी प्रार्थना से दूर हो गया, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका मन भी उस लड़ाई में घुस गया। अब हम लोग किसी एक तर्क को मानेंगे क्योंकि तीन एग्जाम्पल है, उदाहरण है, लेकिन शब्द तबरीज कराते हैं एक चौथा भी एग्जाम्पल है कि हम कौन होते हैं ये कहने के लिए कि किसकी प्रार्थना कैसे हो। ये जो जजमेंट है हमारे अंदर कि पहले ने क्या किया, दूसरे ने क्या किया, तीसरे ने क्या किया, ये हमारा जजमेंट है, क्योंकि कहीं ना कहीं हम सोच रहे हैं, हम जानते हैं कि परफेक्ट प्रेयर क्या है। आप बताओ परफेक्ट प्रेयर क्या है? कोई नहीं। आपकी भावना है, आपने अपनी भावना व्यक्त की, सुनने वाले के ऊपर है उसने अपनी भावना सुनी कि नहीं। भगवान किस व्यक्ति को किस रूप में, किस परिस्थिति में, किस तरह से क्या कृपा बसाए, इसमें हम कौन होते हैं बोलने वाले? लेकिन हम बोलेंगे, क्योंकि कोई भी डिस्टेंट होता है, हमारा जजमेंट, हमारी ओपिनियन, हमारा एक जो एक, एक ओपिनियन, ओपिनियन है हमारी, वो तुरंत पैदा हो जाएगी और तुरंत हम जज कर देंगे। आप इसको अपने डेली रूटीन में भी देखिए, आप कहीं बाजार में घूम रहे हैं, आपका फेवरेट कलर रेड है और किसी व्यक्ति ने या रेड शर्ट पहन रखी है या किसी लेडी ने रेड साड़ी पहन रखी है, तो तुरंत आप कहेंगे अरे ये बहुत अच्छी चॉइस है इस व्यक्ति की। आप उस व्यक्ति को जानते नहीं है, क्योंकि उसने एक सिमिलर कलर जो आपको पसंद है आपको किया है। आपका एक, एक रिलेशनशिप एस्टैब्लिश होता है किस बेसिस के ऊपर? केवल रिकग्निशन के ऊपर। आप किसी चीज को जानते नहीं है। ये रिकग्निशन क्या है? ये जजमेंट है, क्योंकि मुझे भी लाल पसंद है, इस व्यक्ति ने भी लाल पहना है, तो इसकी चॉइस तो बहुत अच्छी होगी। कहने का मतलब मेरी चॉइस इतनी अच्छी है तो इसकी चॉइस मेरे से मिलती जुलती है। यही मोमेंट टू मोमेंट आपके हर समय में ये जजमेंट्स हो रहे हैं। आप किसी से मिल रहे हैं, किसी ने आपकी तरफ मुस्कुरा दिया तो आपको बड़ा अच्छा लगा, वो व्यक्ति अच्छा हो गया। चाहे वो व्यक्ति कोई चोर होगा, मुस्कुरा करके रात को आपका थैला भी चुरा करके ले जाएगा, लेकिन नहीं, दो मिनट में आपको आपकी ईगो मसाज हो गई तो आपको बड़ा अच्छा लग रहा है। तो यही जो जजमेंट्स की पोटली हमने अपने जीवन में बना रखी है ना, यही हमें अपने आप से दूर रखती है। अपने आप को जानना है तो सबसे पहले ये जो ढो ढो करके हम इतने सालों का हम बैगेज लेकर के चल रहे हैं, पहले इस बैगेज को छोड़ो। इसलिए किसी ने कहा कि भाई स्पिरिचुअलिटी में किसी और चीज को जानना जरूरी नहीं है, जिस चीज को जानते हो सबसे पहले उसे भुलाना जरूरी है। हमने बहुत कुछ जान लिया, हम बहुत एक्सपर्ट बन गए, इस जब चीजों को नलिफाई नहीं करोगे तब तक स्पिरिचुअल जीवन नहीं शुरू होता। तो एक तरीके से जो भी संसारिक खींचातानी से जो एक, एक बोझ हमारे ऊपर है, उस बोझ को भुलाओ, और बोझ को भुलाना ही साधना है।